इस वीडियो को आप एक मिनिट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग हम फिर से वापसा चुके एक नए वीडियो के साथ तो गाईज अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और हमारी बैल आइकन को भी दबा दीजे इस वीडियो को लाइक करिए, कॉमेंट करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए गाईज हम बहुत सारे वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं पूरे न्यूस रिलेटेड जो भी वाइरल माटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिवेट होती है सब का हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं तो आप हमारे चैनल से बने रही है भी अमरीका को अड़े दे चुका है, जैकवाबाद सिन में और शमसी एरवेस बिड़ोचिस्तान में तो यह ख़च्छा इसलिए है कि 2001 में जनरल मुशरफ ने यह फैसला किया था बगहर पारलिमेंट को बताए, बगहर काबीना से मश्वरा किये और इसलिए लोगों को ख़च्छा है कि कहीं फिर वो जो एक यहां पे खेल खेला गया, वो न शुरू हो जाए देखें यह जो हम कहते हैं न कि ड्रोन हमलों की हम मुखालफत करते हैं हर हुकूमत ने यह कहा, एलानिया तोर पर, ड्रोन हमलों की ओपर एतजाश किया, लेकिन ड्रोन हमले रुके ने जिर्ल मुखरफ ने बिलाखिर माना, कि उन्होंने महदूत पैमाने पर अमरीका को ड्रोन हमले करने की अजासत दी थी लेकिन फिर अमरीका ने महदूद पैमाने पर नहीं बड़के बड़े पैमाने के उपर ड्रोन हमले किये 440 के करीब ड्रोन हमले पाकिस्तानी अलाके में हुए और अजीब बात ये थी कि ये ड्रोन पाकिस्तान ही में शमसी एर बेस के उपर खड़े होते थे वहीं पर ये उतरते थे और वहीं से उड़कर पाकिस्तान के फाटा में कबाली आलाकों में हमले करते थे तो मेरे खाल में अमरीका का तो अड़े दर्कार हैं करीब तरीन इसलिए कि वो चाहेगा अगर कोई दर्शत गिर्दी का खत्रा हो या तालिबान काबल के उपर कबजा करना चाहें या दाइश अलकाइदा फिर से फाल हो जाए तो फिर उसके पास कोई खरीबी अड़ा हो ताकि वहां से वो परवास करें उनके तयारे और वो बंबारी करें लेकिन ये है कि उनके पास इसके मतबादिल भी हैं उनके पास अर्दन, कतर, बहरेन, ओमान, डिगो, गार्शियर में भी अड़े हैं उस्बकिस्तान से उनकी बादशीत हुई है वहाँ पे खानाबाद के एर बेस पहले भी अमरिका ने इस्तेमाल किया अफगानिस्तान के लिए अब फिर वो चाते हैं लेकिन रूस के जो सफीर हैं अफगानिस्तान के लिए खास जो नमायंदे हैं जमीर काबलों के कह दिया है कि अजबकिस्तान और ताजिकस्तान अमरीका को फोजी अड़े नहीं देंगे पाकिस्तान ने भी कह दिया है अब देखना यह है कि अमरीका का दबाव बढ़ता है यह अमरीका जो है वो पाकिस्तान से सिर्फ जमीनी रास्ता मांगेगा और हाफी है उन्हें वी लॉग में ये काया कि जी वैसे तो हमारी जो वजारते खारजा उसने इसकी तरदीद की है लेकिन उन्हें नों ये भी काया है कि पाकिस्तान कोई अड़े नहीं दे रहा 2001 का जो मौईदा वही उसी के ताद जो भी होगा वो होगा तो 2001 का जो मौईदा था उसमें कहीं वही प्रवेज मौईदा वाली शिक तो शामिल नहीं थी तो एक मौमा है कि वो जो मौईदा हुआ था उसकी तफसील क्या है उसको कभी अवाम से और पार्लिमेंट से शेयर नहीं किया गया उसमें क्या ये लिखा था कि जैकवबाद और शम्सी एर बेस भी अमरिका को दिया जाएगा उसमें क्या ये लिखा था कि ड्रोन हमले भी अमरिका करेगा पाकिस्तानी इलाकों में मेरे खाल में उसके तफसील सामने आने चाहिए और ये माइदा कितने अर्से के लिए है कब तक कि चलेगा 20 साल तो हो गए 21 साल इसके अलावा ये भी देखना है कि देखें हो हालात और थे वो अमरिका के उपर 9-11 का हमला हुआ था और अमरिका ने अफगानिस्तान के उपर हमला किया था पाकिस्तान ने अमरिकी दवाव में आकर कालिबान की हुकूमत को तसलीम पहले किया था फिर इनकार कर दिया और अमरिका की खुल कर हमायत की और आपने देखा कि पाकिस्तान की हमायत की वज़े से अमरीका को बहुत जल काम्यावी आसे जो बहुत आए जो है लेकिन ये भी हुआ है कि पाकिस्तान ने उसके कीमत भी बहुत चुकाई है मैं आपको फिर कह दूँ के वजीर अजम इमरान खान साब ने एक अपने दोस्त सहाफी से परसों मुलाकात करते हुए कैटेगोरी कली ये का है कि उन्होंने शदीद इस बात पर अपने तहफुजात का इजहार किया और कहा है कि पाकिस्तान किसी सूरत में भी ड्रॉन हमलों की या फोजी अड़ो देरों की इजाजत नहीं देगा और उस पे उन्होंने का है कि मैंने यह का है यानी वजीर अजा कि वजीरस्थान में ड्रॉन हमलों के खिलाफ इतजाज किया था लहाजा मैं मेरे उते हुए इस सारे इसमें उनकी कैटेगोरिकल पॉजिशन नहीं हो सकता है मैं यूची चाहूँगा कि चाहिए कि वजियराज अधम ये बात खुलकर करें अपने पोलसे बैान दे पर कुछ यह बहुत से बख्यूरी है कों ही अड़े देना चाहरा है और कों नहीं देना चाहरा है यह बहुत जरूरी ही अवाम को बताने के लिए और पार्लिमेंट को बताने के लिए हिलाली साथ बात सिर्फ अड़े देने तक की तश्वीश की है या फिर जो एक वे जी आप ही की तरफ आरी हिलाली साथ कि उसमें एक ये भी माइदे में ये चीज तो है कि इमरान खान साथ ये भी कर सकते हैं कि उनको सिर्फ एक रास्ता जमीनी दे दे निकलने के लिए नॉट फॉर अटाक देखे ये सब बातें ये सब स्प्लिटिंग हैज पे भूल जाएं बात असल ये है पाकिस्तान ने फैसला करना है कि क्या आपके हवा से मैंने ओवर एश पेस से क्या अमेरिकन प्लेंज आफ इनी काइंड क्या वो जाके अग्रेसिव इंटेंट के साथ मैं नहीं कहता सिविलियन प्लेंज अग्रेसिव इंटेंट के साथ बॉम कर सकते हैं अफगानिस्तान अगर उसका जवाब हाँ है और उसका जवाब हमें अभी नहीं पता चलेगा और अब बड़ी जल्दी पता चल जाएगा तो फिर हम यू कन कंसिडर के अफगानिस्तान के साथ और तालिबान के साथ आपका जंग शुरू हो गया है इसलिए कि उन्होंने कह दिया है कि जो मुलक अपना हवाई एर स्पेस को भी अलाव करेगा हमारे खिलाफ बॉम करने के लिए हम उसके खिलाफ एक्शन लेंगे नमबर वाट दूसरी बात ये है कौन होता है कोई भी इस मुलक में ऐसा फैसला करने के हम बेगुना लोगों को अमरीकनों को आके कहेंगे हाँ हमारे एर स्पेस से जाओ और उनको मारो और उनको तबाह करो माने आप जो मर्जी है जाके जिदर मर्जी है बॉम करें और पाकिस्तान का एर स्पेस इस्तेमाल करें किसी की जुरत नहीं है पाकिस्तान में वैसे इजाज़त देने के लिए और मैं बड़ा खुश हूँ आज के मौलाना फजलरह्मान ने वो कहा है माफ करिये जो मैं आट घंटे पहले एक ट्वीट में कहा था मैंने कहा कि जिस तरीके से यमन में आपने पार्लिमंट से इजाज़त मांगी थी वैसे आप जाएं और वोई मौलाना फजलरह्मान कोइंसिडेंटली उन्हों ने भी यह कहा कि हम गवर्मंट को कहते हैं जाओ पार्लिमंट में और इजाज़त लो और डॉन्ट फूल आस ये मुशरफ के तरह गेम मत खेलो हम जानना चाहते हैं कि हमारे एर स्पेस से अगर यह होगा तो पाकिस्तान डी स्टेबिलाइज होगा अफगानिस्तान डी स्टेबिलाइज होगा इनको निकालते रहे गनी को और अमरीकन जान बूच के यह कर रहे ह तो गाइस ये वीडियो यहां पर होता है खत्म आप यहां से वीडियो छोड़ कर जा सकते हैं तो आपने देखा दोस्तो पाकिस्तानी मीडिया में ये डिसक्रिशन कंटिनी हो रहा है कि अमेरिका को जो पाकिस्तान हवाई अड्डे देने वाला है क्यों देने वाला है क्या ऐसा कुछ करने वाले नहीं हैं लेकिन उसके बाद भी पागिस्तानी मीडिया में ये continue discussion हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि पागिस्तान के मीडिया को खुद ही believe है कि पाकिस्तान की government या पाकिस्तान की establishment है वो कभी भी you turn ले सकती है और कभी भी कुछ भी कर सकती है और ये जो discussion है वो इसलिए जादा हो रहा है मेरे नजरिये से क्योंकि अमेरिका की तरफ से official statement आया था कि हमारे साथ पाकिस्तान की जो process है वो continue रहेगी 2001 का जो agreement है वो continue रहेगा इस वज़ा से पाकिस्तानी मीडिया में ये continue discussion हो रहा है और guys इस मतलब जो अमेरिका अगर अड़े लेता है पाकिस्तान में तो उसके पाकिस्तान का तो उसमें बहुत फायदा हो जाएगा जो FATF के जहणजट में पाकिस्तान फसा है पाकिस्तान को बहुत सारे करजे हैं पाकिस्तान को इसकी अच्छी खासी कीमत मिलेगी और जो कि पाकिस्तान बसूल भी रहा अर लेकिन जो पाकिस्तानी मीडिया में चिनता की बात हो रही है कि अफगान तालयوان को आप अपना दुस्मन बना लेंगे चीन को अपना दुस्मन बना लेंगे लेकिन पाकिस्तान इतने मतलब दलदल में फस चुका है करजे की कि वो जितना हिलता है उतना ही नीचे जाता है तो साइद उसा ऐसा लग रहा है कि ये तरीका सही है मतलब आप अमेरिका से पैसे लेकर करजे चुक लग रहा है काड़े दे ही चुके हैं क्योंकि अफगानिस्थान की मीडिया बे ऐसा कुछ डिसकशन हो रहा है कि जो जगा है पाराचिनार और तीन चार जगा है वहाँ पर कुछ एर वेसेजा हैं मतलब बनने लगी हैं मतलब भी ऐसा लग रहा है की सीक्रट तोर पर अड़े यहां पर जफर हिलाली तो ऐसा एक्सप्लेन कर रहा है कि पाकिस्तान में ग्रह युद्ध जैसे हालात हो सकते हैं पाकिस्तान में इस बज़ा से बहुत सारे रिफ्यूजी आएंगे पाकिस्तान फिर से वही पुरानी जंगी हालात में चला जाएगा जिस समय मतलब अफगान पाकिस्तान में आई थे तो ग्राइज आपको भी पता है कि पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो पैसे के लिए तो अपनी माधेटिया भी बेझ दे और ये पैसे पाकिस्तान का करजा चुकाने में यूज होते भी है या नहीं होते हैं अब इसका पता तो बाद में ही चलेगा लेकिन अभी तो पाकिस्तान को जहां से पैसे मिलना है वहां से वो लेने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहा है और आपको भी पता अमेरिका की दोस्मनी से जादा दोस्ती खतरनाक रहती है और पाकिस्तान अमेरिका से कुछ टू मच ही मतलब क्लोज था और हभी भी अब लग रहा है फिर से हो जाएगा तो देखते हैं आने वाले समय में होता क्या है अब पाकिस्तान के जो मीडिया में ये बाते हो रही है कि मतलब अड़ा दे देंगे तो हम गदारी करेंगे पाकिस्तान के खुद के मतलब जो अपोजीशन के लीडर है वो काफी ज़ादा बिसमें मतलब वो क्या कहते हैं जो रैलिया बगारा बिरोध बगारा करना शुरू कर दिया है तो आने वाले समय में सिच्विशन क्लियर हो जाएगी हलाकि इंडिया अगर पाकिस्तान के नजरीये से देखें भारत तो भारत को फायदा हो गया कर अमेरिका यहाँ पर आता है तो टेफिनेटली भारत का फायदा हो गया पस्ट इंडिया पाकिस्तान में ज्यादा टेंसन न जाए और चाइना पाकिस्तान से दूर जाएगा उसका भी इंडिया को फायदा है तो यह चीज है इंडिया के पक्ष में है तो गाइस यह वीडियो यहां पर होता है खत्म आपको यह वीडियो कैसे लगा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कॉमें बॉक्स में अपने सुजहा जरूर्द है